लहरों को साहिल की दरकार नहीं होती, हौसला बुलंद हो तो कोई दीवार नहीं होती। अरे जलते हुए चिरागों ने कहा है चलती हुई आंधियों से कि उजाला करने वालों की कभी हार नहीं होती। सो हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Target Gurukul में। मैं हूं अमृत राय और आज हम बात करने वाले हैं बीकॉम डीडीयू गोरखपुर यूनिवर्सिटी के एंट्रेंस को कैसे क्रैक करें, उसका सिलेबस क्या रहने वाला है, उसका एग्जाम पैटर्न क्या रहने वाला है, उसमें आपको क्या स्ट्रेटजी अप्लाई करना चाहिए, कहाँ से आपको तैयारी करनी चाहिए, कौन से बुक्स का रेफरेंस लेना चाहिए। We are going to discuss each and everything in this video. सबसे पहले आप सभी को मैं बता देना चाहूँगा कि आपकी Gorakhpur university entrance form filling का डेट अनाउंस कर चुकी है। आपके Target Gurukul चैनल पे पहले ही बता दिया गया है, शुभम सर ने बताया होगा आपको कि entrance form filling date has been announced और वो कल से ही अनाउंस किया गया है और आपको लगभग एक महीने का समय मिलता है। एक महीने के समय में आप जब चाहें तब अपना एंट्रेंस फॉर्म फिल कर लें, लेकिन आप इस बात से अश्योर्ड रहें कि आपका एंट्रेंस फॉर्म लगभग 10-15 दिन के बाद फिल हो जाना चाहिए, क्योंकि यदि आप लास्ट डेट पे फिल करेंगे तो वहाँ पे स्टूडेंट्स काफ़ी ज़्यादा संख्या में जाते हैं और वेबसाइट का, वेबसाइट काम नहीं करता है, हो सकता है आपका फॉर्म फिल ना हो पाए। इसलिए आप 2-4-10 दिन के अंदर आप अपने फॉर्म को फिल कर दें। और फॉर्म फिल करने के बाद सबसे बड़ी समस्या ये आती है कि तैयारी कैसे करें, कहाँ से करें, कितनी करें, कब करें, कितना पढ़ें। तो सब कुछ हम लोग डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। कहाँ से पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, कितना पढ़ना है, कब तक पढ़ना है। एडमिशन प्रोसेस की बात करें तो पहले फॉर्म फिल करिए। फॉर्म फिल करने के बाद आपका यदि मार्क्स 110 के अबव आता है तो डेफिनेटली आपका, आप अश्योर्ड रहिए कि आपका एडमिशन हो जाएगा। और सिलेबस की, स्ट्रेटजी की और गाइडेंस की भी बात हम लोग करेंगे इस वीडियो में। सबसे पहले एडमिशन प्रोसेस की बात करते हैं। आप फॉर्म फिल करिए। फॉर्म फिल करने के बाद आपका एंट्रेंस एग्जाम का डेट अनाउंस होगा। मोस्ट प्रोबेबली एंट्रेंस एग्जाम आपके जून में होंगे, जून में ही होंगे, जून के मिड में ही होंगे, 15 जून के बाद ही होंगे। तो सबसे पहले आप फॉर्म फिल कर दीजिए। फॉर्म फिल करने के बाद आपको लगभग 2 महीने का समय मिलेगा, अप्रैल मई, ठीक है, अभी मार्च तो ख़त्म ही होने वाला है, 9 दिन बचे हुए हैं, 9-10 दिन। तो आपको 2 महीने का समय मिलेगा और जून में आपके एग्जाम्स होंगे। अगर आप एग्जाम में 110 का टारगेट करिए, कम से कम 110 से प्लस तो लाना ही है। और जो बच्चे Target Gurukul के हैं, पिछले बार आपको पता होगा कि हमने रैंक होल्डर्स दिए थे, चाहे डीडीयू यूनिवर्सिटी की बात करें, लखनऊ यूनिवर्सिटी की बात करें, बीकॉम की ही बात कर रहे हैं हम। बीकॉम में, एलयू में, डीडीयू में हमारे first rank holder, second rank holder सब Target Gurukul के ही थे। आप लोग हमारे ऐप के माध्यम से डाउनलोड करके देख सकते हैं उन बच्चों का नाम। तो एडमिशन प्रोसेस में सबसे पहले फॉर्म फिल करिए। फॉर्म फिल करने के बाद 2 महीने के आपके पास टाइम होता है, लगभग 60-70 दिन का, और उसमें आपको तैयारी करनी होती है।
अब साठ सत्तर दिन में आपको दो ईयर का सिलेबस कवर करना होता है और कुछ एडिशनल चीज़ें भी पढ़नी होती हैं। जैसे आपने आज तक लॉजिकल रीजनिंग नहीं पढ़ा होगा, जो बच्चे इलेवन ट्वेल्थ केवल कॉमर्स पढ़ रहे होंगे उनके सिलेबस में तो लॉजिकल रीजनिंग था नहीं। अगर आपने कोई एडिशनल पढ़ाई की होगी तो आपको लॉजिकल रीजनिंग वहाँ पे पढ़ाया गया होगा, लेकिन अगर आपने केवल सिलेबस पढ़ा होगा तो उसमें लॉजिकल रीजनिंग नहीं था। अब लॉजिकल रीजनिंग, इसके अलावा हिंदी तो आपने पढ़ा होगा, लेकिन उतना वो उस हिसाब का हिंदी आपने नहीं पढ़ा होगा जो एंट्रेंस में आपसे पूछा जाता है। तो ये एडिशनल चीज़ें भी आपको कवर करनी होती हैं। यदि आप केवल पास होना चाहते हैं, एंट्रेंस के माध्यम से एडमिशन लेना चाहते हैं, तब तो 110 नंबर काफ़ी है। बट यदि आप एंट्रेंस में रैंक होल्डर बनना चाहते हैं तो कम से कम 160 नंबर आपको लाना पड़ेगा, तब जाके आप फर्स्ट या सेकंड रैंक होल्डर बन पाएंगे। सिलेबस की बात करें तो आप में, आपके एंट्रेंस में पाँच से छः सब्जेक्ट्स पूछे जाते हैं, जिसमें सबसे पहला सब्जेक्ट होता है आपका बिजनेस इन्वायरमेंट, दूसरा सब्जेक्ट होता है आपका बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, तीसरा सब्जेक्ट होता है आपका लॉजिकल रीजनिंग, उसके बाद चौथा सब्जेक्ट होता है आपका अकाउंटेंसी। आप लोग लिख सकते हैं, यानी सबसे पहले बिजनेस इन्वायरमेंट, ये इसमें फिफ्टीन क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आपके, और फिफ्टीन क्वेश्चन जो होते हैं वो आपके तीस नंबर के होते हैं, यानी एक क्वेश्चन, हर एक क्वेश्चन दो दो नंबर का होता है, पंद्रह क्वेश्चन तीस नंबर के। वैसे बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में भी पंद्रह क्वेश्चन होते हैं, ये भी तीस नंबर के होते हैं। लॉजिकल रीजनिंग के भी पंद्रह क्वेश्चन होते हैं, ये भी तीस नंबर के होते हैं। अकाउंटेंसी के भी पंद्रह क्वेश्चन होते हैं और ये भी तीस नंबर के होते हैं। यानी आपका यहाँ से एक सौ बीस नंबर सिक्योर हो जाता है, तीस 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 और तीस, यानी तीन चौको बारह, एक सौ बीस नंबर। <clears throat> आपने यदि business environment, business organisation, logical reasoning और अकाउंटेंसी की तैयारी कर ली तो एक सौ बीस नंबर आपका हो गया। लेकिन हम लोग यहाँ नहीं रुकने वाले हैं। अब इसके अलावा आपको हिंदी भी पूछा जाता है, इंग्लिश भी पूछा जाता है। हिंदी में आपको पंद्रह क्वेश्चन होते हैं, ये भी तीस नंबर के होते हैं, यानी एक सौ पचास हो गया। इंग्लिश में भी आपके पंद्रह क्वेश्चन होते हैं और ये भी तीस नंबर के होते हैं, यानी एक सौ अस्सी हो गया। अब बाकी दस क्वेश्चन जो होते हैं वो आपके सब्जेक्ट में कहीं से बिजनेस स्टडीज़ से उठा के दे दिया जाएगा या फिर किसी और सब्जेक्ट से उठा के दे दिया जाएगा। जो क्लास इलेवेंथ में आपने इकोनॉमिक्स पढ़ा होगा, हाँ इकोनॉमिक्स, हाँ एक सब्जेक्ट छूट रहा था इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स से आपके दस क्वेश्चंस बनेंगे और इकोनॉमिक्स और बैंकिंग दोनों मिला के, और ये आपके बीस नंबर के हो जाएंगे। यानी इस प्रकार का आपका पैटर्न होता है एग्जाम का। सात आठ सब्जेक्ट पूछे जाते हैं और वो सातों आठों सब्जेक्ट में से आपने लगभग छः सब्जेक्ट तो क्लास इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ रखा है। बस उसको उसमें से जहाँ जहाँ पॉसिबिलिटी है क्वेश्चंस बनने की, उन पोर्शन को यदि रिवाइज कर लिया जाए तो आप एंट्रेंस में रैंक होल्डर बन सकते हैं। ये तो हो गया आपका सिलेबस। अब सिलेबस में आपने देख लिया कैसे पूछा जाएगा। अब इसके बाद से अगर हम बात करें कौन कौन से टिप्स हैं जिससे आप एंट्रेंस एग्जाम को अपने क्रैक कर सकते हैं, तो सबसे पहले केवल सिलेबस करना सफिशेंट नहीं होता है। हम बहुत बड़े विद्वान हैं, हमको सारा सिलेबस आता है, लेकिन जब क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो हमारा दिमाग गायब हो जाता है। एक एक भी क्वेश्चन हमको समझ में नहीं आता कि पूछा क्या जा रहा है, तो वो ज्ञान किसी काम का नहीं है।
यानी आपको सब्जेक्ट की अंडरस्टैंडिंग के साथ साथ क्वेश्चंस की भी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। इसके लिए आपको देना पड़ता है मॉक टेस्ट। मॉक टेस्ट हमारे Target Gurukul ऐप पे कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे, एक दो टेस्टेज, और जो बच्चे हमारा कोर्स परचेज करेंगे, मात्र पाँच सौ रुपये का कोर्स है, उसमें आपको लेक्चर्स भी मिलेंगे और मॉक टेस्ट भी मिलेंगे। और मॉक टेस्ट उन बच्चों को लगभग दस पंद्रह हर एक सब्जेक्ट के हम लोग देंगे, उसके बाहर कुछ नहीं आने वाला है। पी वाई क्यूज़ की बात करें तो पी वाई क्यूज़ भी आपको सॉल्व सॉल्व करना चाहिए। वैसे तो आपकी DDU university previous year question paper नहीं देती है, लेकिन फिर भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस जो हमारे अलग अलग टीचर्स एक्सपर्ट्स हैं वो हर साल एंट्रेंस एग्जाम देते हैं, तो वो जानते हैं कि किस प्रकार का क्वेश्चन पूछा जाता है। वो जब जाते हैं बैठते हैं एंट्रेंस एग्जाम में तो क्वेश्चंस का आकलन करते हैं कि ऐसे ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। वैसे तो आपकी यूनिवर्सिटी पेपर ले जाने के लिए अलाउ नहीं करती है, लेकिन आप जाके देख जरूर सकते हैं। एंट्रेंस एग्जाम यदि आप दे रहे हैं तो आपको समझ में आ जाएगा किस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जाता है। और हमारे टीचर्स हर बार एंट्रेंस एग्जाम किसी न किसी दूसरे माध्यम से दूसरा नाम बदल के देते हैं, ताकि ये जान सके कि हमारे बच्चों को कौन से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। उसी प्रकार से हम अपनी सिलेबस बनाएं, उसी प्रकार से हम बच्चों की बच्चों के लिए टेस्ट कंडक्ट करें, ताकि बच्चे हमारे अच्छे से एंट्रेंस में अच्छा स्कोर कर सकें। आपको मॉडल पेपर्स भी सॉल्व करना चाहिए, मॉड्यूल नहीं मॉडल पेपर्स। अब जैसे हमने आपको बताया कि सौ क्वेश्चंस आपके पूछे जाएंगे, जैसे हमने आपको बाइफर्केशन बताया कि पंद्रह पंद्रह क्वेश्चंस और एक सब्जेक्ट में दस क्वेश्चन ऐसे करके पूछे जाएंगे आपसे। तो उन सारे क्वेश्चंस की मतलब सौ क्वेश्चंस की तैयारी भी आपको करनी पड़ेगी। आपको समय भी मिलता है लगभग ढाई तीन घंटे का, ढाई घंटे का। तो ढाई घंटे में आपको उन सौ क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, तो उसके लिए आपको मॉडल पेपर देना चाहिए कि क्या मैं ढाई घंटे में सौ क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहा हूँ या फिर नहीं कर पा रहा हूँ। यदि नहीं कर पा रहा हूँ तो क्यों नहीं कर पा रहा हूँ, कहाँ मेरा टाइम ज़्यादा लग रहा है। तो ये आप खुद से टाइम एनालिसिस अपना कर पाएंगे। और ये सब फैसिलिटीज़ हमारे ऐप पे आपको केवल पाँच सौ रुपये में संघर्ष बैच DDU BCom के लिए आपको मिल रहा है। और आपको चैप्टर्स को थोरोली रीड भी करना चाहिए। जैसे अगर आप चैप्टर को जब तक थोरोली रीड नहीं करेंगे तब तक आप ये नहीं समझ पाएंगे कि क्वेश्चंस की बनने की पॉसिबिलिटी किस किस पोर्शन से है, क्योंकि आपको रिटन एग्जाम तो यहाँ देना नहीं है, यहाँ पे आपको देना है एमसीक्यूज बेस्ड एग्जाम। और यहाँ पे एमसीक्यू बेस्ड एग्जाम में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि क्वेश्चंस कहाँ कहाँ से बन सकते हैं, इसकी पॉसिबिलिटी हम पहले से ही जान लें। क्वेश्चन क्वेश्चन सारे सारे क्वेश्चंस कहाँ कहाँ से बनने की संभावनाएं हैं, ये सब हम जान जाएं तो फिर एंट्रेंस एग्जाम क्रैक करना will be just आपके बाएं हाथ का खेल। अब अपने फैकल्टीज़ की बात करें तो इसमें आपके हमारे ये सब सर हैं जो आपको B com, B B A, B L L B इन सारे कोर्सेज़ को पढ़ाते हैं। बी कॉम की बात करें तो मैं भी एक टीचर हूँ, बी कॉम में मैं भी आपको पढ़ाऊँगा, डी डी यू में या फिर एल यू में, जिस भी यूनिवर्सिटी को आप टारगेट कर रहे हैं। तो सबसे पहले मैं आपका बता देना चाहूँगा कि आपका सिलेबस, आपका स्ट्रेटजी और आपका गाइडेंस सब कुछ Target Gurukul आपको देने वाला है।
इवन हुंकार सीरीज भी हम लोग लाने वाले हैं यूट्यूब पे कुछ बच्चों के लिए जो बच्चे अफोर्ड नहीं कर पाएंगे, लेकिन उतना हम लोग नहीं कर सकते हैं। आप लोग समझ सकते हैं कि फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे टीचर्स को पेमेंट करना होता है और इस प्लेटफॉर्म को चलाने में भी काफ़ी खर्चा लगता है, इंटर, इंटरनेट चार्जेस लगते हैं, बाकी और हज़ार तरह के खर्चे होते हैं। तो उन सारे खर्चे को कम से कम कवर करने के लिए बस आपका थोड़ा सा समर्थन मिल जाए कि आप संघर्ष बैच ज्वाइन कर लें और संघर्ष बैच ज्वाइन करने के बाद हम आप लोग की मदद कर सकें और आपको एंट्रेंस में रैंक दिला सकें, तो बहुत खुशी मिलेगी हमें। तो आपको बस कुछ नहीं करना है। अगर आपका ये तमन्ना है दिल में कि हमको डीडीयू गोरखपुर यूनिवर्सिटी से किसी भी कीमत पे बीकॉम करना है और बीकॉम में रैंक लाना है एंट्रेंस में, तो रैंक लाने की तमन्ना को आपकी पूरी की जाएगी। बस शर्त ये है कि आप Target Gurukul ऐप डाउनलोड करिए और वहाँ पे आपको संघर्ष बैच मिल जाएगा DDU B.Com के लिए। वहाँ पर आप उसको ज्वाइन करिए, केवल पाँच सौ रुपये का आपको वो कोर्स मिलेगा। कोर्स को ज्वाइन करने के बाद आपको अमेजिंग एक्सपीरियंस मिलने वाला है। वहाँ पे हर एक चीज़ आपको मिलने वाली है, चाहे आप मॉक टेस्ट की बात करें, मॉडल पेपर्स की बात करें, लेक्चर्स की बात करें, पूरे कंसेप्ट की क्लैरिटी की बात करें, डाउट सॉल्विंग सेशन की बात करें, each and everything we are going to provide. तो जितना जल्दी हो सके आप जल्दी से हमारे इस संघर्ष बैच को ज्वाइन करिए, Target Gurukul ऐप को डाउनलोड करिए। बहुत बहुत धन्यवाद स्टूडेंट्स। यदि आपको और भी कोई क्वेरी है तो आप पूछ सकते हैं। बाकी हम दुआएं करते हैं कि आप लोग एंट्रेंस में रैंक लाएं और आपका जीवन सुखद हो। That's all, मिलते हैं अगले वीडियो में।